Students, I want to explain you the assignment. आपको चैसाइमेंट किवन है उसमें लिखा है कि Write the whole numbers कि आपने सारे whole numbers लिखने हैं और conditions के हैं वो सारे नीचे सवाल दें number 1 है, सवाल आपने भी पढ़ने हैं कि whole numbers, write the whole numbers, कौन-कौन से whole numbers लिखने हैं अब देखो यह नोक पहले आ रहे हैं तो हम कहेंगे smaller than 12 है ऐसे whole numbers लिखने हैं जिए सारे smaller than 12 है हम smaller क्यों कह रहे हैं कि हमें देखो यह नोक अगर आपको पहले नज़र आ रही तो आपको कहेंगे smaller than अगर यह वाला mouth इसको open mouth नज़र आएगा तो आपको greater than smaller than 12 ऐसे सारे whole numbers लिखने हैं जो कि 12 से smaller हो अब 12 से smaller तो 0 से लिएक 11 तक सब आ जाएंगे लेकिन सवाल अभी खतम नहीं हुआ है जनाब आगे नहीं लिखा but greater than 6 whole number ऐसे लिखने हैं जो सारे 12 से smaller हो लेकिन 6 से बड़े हो तो इसका मतलब कौन कौन से आ जाएंगे 6 से बड़े जितने भी हैं यानि 7 आप देखो 7 ऐसा नमबर है जो 6 से बड़ा है 12 से छोटा है 8 आ जाएगा उसमें 9 आ जाएगा 11 और 12 आएगा नहीं 12 नहीं आएगा क्योंकि और नहीं कहा है कि smaller than 12 होने चाहिए equal to का साइन है नहीं अगर यह होता है smaller than and equal to 12 equal का साइन भी होता है तो हम 12 को include करते अभी इसमें नहीं करें यह नहीं इसमें कहाएगा 7, 8, 9 and 11 चीक है तो आप में यह इस तरह से numbers लिख देने हैं इसको आप अगर set बना के लिख देने हैं इस तरह से भी लिख सकते है number line में औ numbers को कोई भी नाम देते हैं अच्छा अब यह है कि whole numbers सवाल आपको कहा है right whole numbers greater than 8 8 से greater जितने भी है इसका मतलब है 9, 10, 11, 12 और फिर onward चलते जाएंगे इस तरह लिखेंगे आप set का नाम देंगे कोई साभी 8 इंक्लूड नहीं होगा क्योंकि condition के greater than 8 होने चाहिए 9, 10, 11 और फ इसके बाद question number 4 है right whole numbers लिखना है आपको सवाल ही है कि whole numbers से लिखना है ठीक है और conditions यहां के बान है greater than and equal to ऐसे numbers लिखने है जो greater than or equal to हो किसके 23 के यहीं 23 खुद भी include है यहीं 23 के बराबर हो साथ है और इसके बाद 23 से बड़े जितने भी numbers है whole numbers लिखना है आप लिखेंगे 24, 25, 26 onward लेकिन onward जा सकता था लेकिन उनने आगे condition बता दिए कि वो सारे numbers smaller than and equal to 34 हो ठीक है इसका मतलब हु include होगा तो जब भी इस सारे condition है इसका मतलब है 23 से लेकर 34 तक जितने भी numbers है वो इस set में आ जाएंगे 23, 24, 25, 26 onward चलते हैं 34 तक 34 खुद भी include है इसमें equal आ रहा है अब यह है whole numbers greater than and equal to 21 तो क्या मतलब है इसका अदर 21 से आप में शुरू करना है 21 खुद को भी include करना है 21, 22, 23 और पिर डॉड़ डालते हैं 21 से बड़े जितने भी whole numbers है वो सब इसमें आ जाएंगे अब यह हैस में क्या करें है all the whole numbers smaller than and equal to 53 जितने जो 53 से छोटे हों और 53 से शुरू होंगे 53 खुद भी include होगा 53 तक आने चाहिए ठीक है लेकिन शुरू कहां से होंगे 53 से सारे छोटे हों 55 यानि ऐसे whole numbers दिखने हैं जो 45 से बढ़े हों और equal भी हो सकते हैं इसका मतार 45 खुद भी शामिल हो जाएगा और 53 से छोटे हों और 53 खुद भी include हैं क्योंकि equal का sign है इसका मतार 45 46 यह सारे नमबर देखिए 53 से smaller है और 45 से बढ़े है और 45 खुद भी include है 47 से चलते जलते कहां तक जाएंगे अब 53 तक अब यह है कि all the whole numbers which are smaller than and equal to 14 इसका मतार 0 से लेकर 14 तक साब आ जाएंगे इसमें ठीक है क्योंकि 0 14 से चोटे है 1 2 3 4 साब 14 से चोटे है और equal to का sign भी आ गया यह नीचे लाएंगे इसका मतार 14 भी include है इसमें तो यह इस तरीके से आपने set बना के सारे numbers कोई भी नाम दे जाएंगे और से ब्रैकिट के अंदर इन numbers को लिखेंगे